नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवम पांडे और आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Trick Point में। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में विश्व के प्रमुख औद्योगिक नगर को ट्रिक के माध्यम से याद करने वाले हैं। ये टॉपिक सभी एग्जामों के लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो आप इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि कभी ना कभी यहाँ से भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, तो देरी ना करते हुए चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कोपेनहेगन की, जो कि डेनमार्क का एक शहर है और ये फेमस है डेयरी उत्पाद के लिए। डेयरी उत्पाद मतलब दूध, दही, घी, मक्खन, इन सब चीज़ों के लिए। तो यहाँ पर देखिए कोपेनहेगन में शब्द लिखा हुआ है, को के बाद क्या, पेन, पेन की बात हो रही है और डेयरी में शब्द लिखा हुआ है डायरी, तो डायरी में लिखने के लिए पेन की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि कोपेनहेगन जो है वो किस चीज़ के लिए फेमस है, डेयरी उत्पाद के लिए फेमस है। ठीक है, इसके बाद बात कर लेते हैं पिट्सबर्ग की, जो कि अमेरिका का एक शहर है और ये फेमस है लौह इस्पात के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए पिट्सबर्ग, पिट्सबर्ग में शब्द लिखा हुआ है पीटना। तो अगर किसी को तबीयत से पीट दिया जाए तो जाहिर सी बात है लहू निकलने लगेगा, है ना। अगर किसी को तबीयत से पीट दिया जाए तो लहू निकलने लगेगा, लहू फॉर लौह इस्पात और पीटना फॉर पिट्सबर्ग। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि पिट्सबर्ग किस चीज़ के लिए फेमस है, लौह इस्पात के लिए। ठीक है, इसके बाद बात कर लेते हैं शिकागो की, जो कि अमेरिका का एक शहर है और ये फेमस है मांस प्रसंस्करण के लिए। ठीक है, यानी मांस के लिए ये फेमस है। तो यहाँ पर देखिए शिकागो को याद करने के लिए कर लेते हैं शिकारो, यानी शिकार की बात हो रही है। शिकागो, शिकारो यानी शिकार। तो शिकार से क्या मिलता है, मांस ही मिलता है ना। अगर जानवरों को कोई शिकार करता है तो जाहिर सी बात है कि मांस मिलेगा। तो आपको ऐसे आसानी से याद हो जाएगा कि शिकागो किसके लिए फेमस है, मांस प्रसंस्करण के लिए। ठीक है, इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं मैनचेस्टर की, जो कि इंग्लैंड का एक शहर है और ये फेमस है सूती वस्त्र के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर याद करना आसान हो जाएगा। मैनचेस्टर में शब्द लिखा हुआ है मैन, मैन मतलब होता है आदमी, चेस्टर में शब्द लिखा हुआ है चेस्ट। तो मैन चेस्ट, या फिर ऐसा कहिए कि मैन अपने शरीर में क्या पहनता है, कपड़े पहनता है, यानी वस्त्र पहनता है। तो आपको याद हो जाएगा कि सूती वस्त्र के लिए कौन सा विश्व का प्रमुख औद्योगिक नगर है, मैनचेस्टर है। ठीक है, अच्छा आप कमेंट करके बताइएगा कि भारत का मैनचेस्टर किसे कहते हैं, देखते हैं आपसे बनता है कि नहीं। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं रॉटरडम की, जो कि नीदरलैंड का एक शहर है और ये फेमस है मरीन इंजीनियरिंग के लिए। ठीक है, किसके लिए फेमस है, मरीन इंजीनियरिंग के लिए। तो यहाँ पर देखिए रॉटरडम में शब्द लिखा हुआ है टर, टर टर कौन करते हैं, मेढक करते हैं। और जो मरीन होती है, सबमरीन की बात हो रही है, तो ये कहाँ रहती है, पानी के नीचे। तो पानी के नीचे मेढक भी तो रहते हैं, तो ये टर टर वहीं करते हैं जहाँ सबमरीन रहती है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि रॉटरडम किस चीज़ के लिए फेमस है, मरीन इंजीनियरिंग के लिए फेमस है। याद हो गया ना आसानी से, आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं शंघाई की, जो कि चीन का एक शहर है और ये फेमस है वस्त्र उद्योग के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए संघाई में शब्द लिखा हुआ है सगाई, संघाई सगाई। तो जब सगाई होती है किसी की तो जाहिर सी बात है हर बंदा क्या करता है, नए नए कपड़े पहनकर आता है। जब सगाई होती है तो सब नए नए कपड़े पहनकर आते हैं, कपड़े मतलब वस्त्र। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि वस्त्र उद्योग के लिए कौन सा फेमस है, जो चीन का संघाई है, ठीक है। और इससे पहले सूती वस्त्र उद्योग के लिए मैंने आपको बताया था कौन सा, मैनचेस्टर, जो कि इंग्लैंड का एक शहर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं हॉलीवुड की, जो कि अमेरिका का एक शहर है और ये फेमस है फिल्म उद्योग के लिए। तो सिंपल सा आपको पता है हॉलीवुड फिल्में होती हैं, तो हॉलीवुड किस चीज़ के लिए फेमस है, फिल्म उद्योग के लिए, ठीक है। तो आपको आसानी से ये याद रहेगा, इसके लिए ट्रिक बताने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं मुल्तान की। मुल्तान जो कि पाकिस्तान का एक शहर है और ये फेमस है मिट्टी के बर्तन के लिए। किस चीज़ के लिए फेमस है? मिट्टी के बर्तन के लिए। तो यहाँ पर देखिए मुल्तान को याद करने के लिए कर लेते हैं मुल्तानी। मुल्तानी से आपको मुल्तानी मिट्टी याद आ गया होगा, जो कि फेस में लगाते हैं, फेस पैक की तरह, है ना। जैसे कि आपको पता होगा जो मेकअप करवाते हैं या फिर जो पार्लर जाते हैं उनको ज़्यादातर ये चीज़ें पता होंगी, क्योंकि पार्लर में जाने के बाद मुल्तानी मिट्टी ही लगती है ज़्यादातर, घर में भी लोग यही यूज करते हैं। तो आप ऐसे याद रखिएगा मुल्तानी मिट्टी, मिट्टी फॉर मिट्टी के बर्तन। तो आपको ऐसे याद आ जाएगा कि मुल्तान किस चीज़ के लिए फेमस है, मिट्टी के बर्तन के लिए फेमस है, ठीक है। इसके बाद बात कर लेते हैं ढाका की। ढाका आपको पता है बांग्लादेश की राजधानी है, जो कि फेमस है कालीन उद्योग के लिए, ठीक है। किसके लिए फेमस है? कालीन उद्योग के लिए। तो यहाँ पर देखिए ढाका की बात हो रही है, ढाका को याद करने के लिए कर लेते हैं ढाका, ढकने की बात हो रही है, ठीक है। और किसको ढका? बंगले को, क्योंकि बांग्लादेश की राजधानी है तो बंगले को क्यों ढक देते हैं? जिससे कि उसका पेंट ना खराब हो, है ना। बंगले को ढक देते हैं जिससे कि उसका पेंट खराब ना हो, अर्थात वो काला ना पड़े। काली चीज़ गंदी दिखती है ना, तो काला ना पड़े तो काला फॉर कालीन। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि ढाका किस चीज़ के लिए फेमस है? कालीन उद्योग के लिए फेमस है, ठीक है। इसके बाद बात कर लेते हैं बर्मिंघम की। बर्मिंघम जो कि इंग्लैंड का एक शहर है और ये फेमस है लौह इस्पात के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए बर्मिंघम में शब्द लिखा हुआ है बर्मा। बर्मा जिससे पिलर करते हैं तो वो किसके बने होते हैं? लोहे के बने होते हैं। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि बर्मिंघम जो है किस चीज़ के लिए फेमस है? लौह इस्पात के लिए फेमस है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं अनसन की, जो कि चीन का एक शहर है और ये भी लौह इस्पात के लिए फेमस है। तो यहाँ पर देखिए अनसन में शब्द लिखा हुआ है सन। सन मतलब क्या होता है? पुत्र होता है। और ऐसा कह सकते हैं ना कि अगर कोई किसी का पुत्र है तो जाहिर सी बात है कि पिता और पुत्र में एक ही लहू है। बोलते हैं ना कि ये मेरा ही खून है, ठीक है। तो पुत्र के अंदर पिता का ही लहू होगा। तो आप ऐसे याद रखिएगा लहू फॉर लौह इस्पात और पुत्र मतलब सन। तो अनसन किस चीज़ के लिए फेमस है? लौह इस्पात के लिए फेमस है, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं सलेम की। सलेम जो कि भारत में एक स्थित एक जगह है और ये जो है लौह इस्पात के लिए फेमस है, ठीक है। तो इसको याद करने के लिए ऐसा समझिए कि सलेम में शब्द लिखा हुआ है लेम। लेम मतलब क्या होता है? लंगड़ा। तो आपको पता है अगर किसी का पैर टूट जाए तो लंगड़ा हो जाएगा एक प्रकार से, तो उसके फिर पैर में रॉड डाल दी जाती है, ठीक है। पैर में रॉड डाल दी जाती है या फिर लोहे की बैसाखियाँ लेके चलता है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि जो सलेम है किस चीज़ के लिए फेमस है? लौह इस्पात के लिए फेमस है, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं एसेन की।
एसेन, जो कि जर्मनी के एक शहर है और ये भी लौह इस्पात के लिए ही फेमस है। तो फिर से एसेन में शब्द लिखा हुआ है लास्ट में सेन, सेन को कर लेते हैं सन, सन मतलब पुत्र, पुत्र और पिता एक ही लहू के हैं, लहू फॉर लौह इस्पात। तो आपको ऐसे याद आ जाएगा कि अनसन के साथ साथ एसेन भी लौह इस्पात के लिए फेमस है। याद हो गया ना। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं कारागंडा बेसिन, जो कि कजाकिस्तान में स्थित है और ये फेमस है कोयला के लिए। तो देखिए शब्द क्या लिखा हुआ है, कारा, कारा जो होता है कोयला ही होता है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कारागंडा जो बेसिन है किस चीज़ के लिए फेमस है, कोयला के लिए फेमस है, ठीक है। इसके बाद बात कर लेते हैं कुजनेटस्क की, जो कि रूस में स्थित है और ये कोयला के लिए ही फेमस है। तो कुजनेटस्क में शब्द लिखा हुआ है कुजन, कुजन को कर लेते हैं कज, कज फॉर काजल कर लेते हैं, काजल जो कि आंखों में लगाया जाता है तो आपको पता है वो कैसा होता है, काला होता है, ठीक है। कुजन काजल, तो आपको ऐसे याद आ जाएगा कि काजल काला होता है, काला फॉर कोयला। तो कुजनेस्टक जो है किस चीज़ के लिए फेमस है, कोयले के लिए फेमस है। ठीक ऐसे ही कुजबास जो कि रूस का ही एक शहर है और ये भी कोयला के लिए फेमस है। तो कुछ शब्द इसमें भी लिखा हुआ है, कुछ को कज कर लेते हैं, कज फॉर काजल, काजल काला होता है, काला फॉर कोयला, ठीक है। तो ये भी आपको याद हो चुका है। इसके बाद बात कर लेते हैं लंकाशायर की, जो कि यूके का एक शहर है और ये भी कोयला के लिए फेमस है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए लंकाशायर, लंकाशायर को कर लेते हैं लंका शहर, ठीक है। तो आपको पता है लंका हनुमान जी गए थे, हनुमान जी ने लंका में आग लगा दी थी, जिससे लंका कैसी हो गई थी, काली हो गई थी। अब आग लग गया तो काली हो जाएगी ना, तो काला फॉर कोयला। तो आप ऐसे याद रखिएगा लंका शहर किस चीज़ के लिए फेमस है, कोयला के लिए फेमस है, ठीक है। इसके बाद बात कर लेते हैं ब्रिस्टल की। तो ब्रिस्टल भी यूके का एक शहर है और ये भी कोयला के लिए ही फेमस है। तो ब्रिस्टल आपको पता है धूम्रपान करते हैं इससे, है ना। तो धूम्रपान के समय जो धुआं निकलता है तो जाहिर सी बात है वो अगर शरीर के अंदर जाता है तो काला कर देता है, ठीक है। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि जो ब्रिस्टल है वो किस चीज़ के लिए फेमस है, कोयले के लिए फेमस है, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं रूर बेसिन की। ये जर्मनी का एक शहर है और ये भी कोयले के लिए फेमस है। तो इसको याद करने के लिए ऐसा समझिए कि बेसिन शब्द लिखा हुआ है, ठीक है। बेसिन को कर लेते हैं बेसन। और एक और पॉइंट है जो है रेड बेसिन, ये चीन का एक शहर और ये भी कोयले के लिए फेमस है। तो इसको दोनों को साथ में याद करेंगे क्योंकि दोनों में बेसिन शब्द लिखा हुआ है, ठीक है। तो बेसिन को बेसन कर लेते हैं। अगर कोई काला बंदा होता है तो वो फेस में बेसन लगाता है जिससे कि धीरे धीरे वो गोरा हो जाए, ठीक है। काला बंदा बेसन लगाता है तो काला फॉर कोयला। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि रूर बेसिन और रेड बेसिन किस चीज़ के लिए फेमस है, कोयले के लिए फेमस है, ठीक है। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं शेफील्ड की, जो कि ब्रिटेन का एक शहर है और ये फेमस है कैंची, छुरी इन सब सामग्री के लिए, या फिर ऐसा कह सकते हैं कि कटलरी वाली सामग्री के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए कटलरी में कट शब्द लिखा हुआ है ना, कैंची छुरी भी धारदार होते हैं या फिर एक हथियार की तरह काम कर सकते हैं। तो देखिए शेफील्ड में शब्द लिखा हुआ है सेफ, तो इन चीज़ों को सेफ जगह में रखना चाहिए जिससे कि छोटे बच्चे ना टच कर पाएँ। तो आप ऐसे याद रखिएगा कि शेफील्ड किस चीज़ के लिए फेमस है, कटलरी वाली सामग्रियों के लिए फेमस है, ठीक है। तो इस तरीके से अपनी ये वीडियो कंप्लीट हुई। अगर आप चाहोगे तो मैं इसकी पार्ट टू वीडियो भी लेकर आ जाऊंगा, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग एमसीक्यू टेस्ट की तरफ चलते हैं। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि शिकागो किस चीज़ के लिए फेमस है।
तो सही जवाब क्या है दोस्तों? ऑप्शन नंबर बी, यानी मांस प्रसंस्करण के लिए, है ना। शिकागो में शिकार शब्द लिखा हुआ है, शिकार करेंगे तो मांस मिलेगा, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, कोपेनहेगन किस चीज़ के लिए फेमस है? तो सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर सी है, मतलब डेयरी उत्पाद के लिए। कोपेन में पेन शब्द लिखा हुआ है और डेयरी में डायरी शब्द लिखा हुआ है, तो डायरी में पेन से लिखते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद हम लोग बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की। तो क्वेश्चन नंबर तीन है, बर्मिंघम किस चीज़ के लिए फेमस है? तो सही जवाब क्या है दोस्तों? बर्मा लोहे का बना होता है, लोहा मतलब लौह अयस्क। तो सही जवाब क्या है? ऑप्शन नंबर सी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, सलेम किस चीज़ के लिए फेमस है? तो इसका सही जवाब क्या है दोस्तों? ऑप्शन नंबर डी है, मतलब लौह इस्पात। मैंने आपको बताया था सलेम में लेम, लेम मतलब लंगड़ा, लंगड़े लोग बैसाखी लेके चलते हैं जो कि लोहे की बनी होती है, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, कुजनेटस्क किस चीज़ के लिए फेमस है? साथ ही साथ आप कमेंट करके बताइएगा कि लंकाशायर, अनसन और शेफील्ड ये सब किस चीज़ के लिए फेमस है, ठीक है। तो इन सभी क्वेश्चन के आंसर आप कमेंट करके बताइएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।